दोस्तों नमस्कार, Bhartiya Rail Yatri चैनल पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज जिस रेलवे लाइन के बारे में हम लोग बात करने के लिए जा रहे हैं वो है Washim badnera नई रेलवे लाइन। दोस्तों यह रेलवे लाइन महाराष्ट्र के विदर्भ क्षेत्र में काफ़ी इम्पोर्टेंट मानी जाती है। इसके साथ में जो इसकी एक ट्विन बोल सकते हैं जो रेलवे सेक्शन है बैतूल चांदूर बाज़ार नई रेल लाइन, उस पर ऑलरेडी मैंने वीडियो बना रखी है, आप चाहें तो वो भी जाकर देख सकते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कि महाराष्ट्र का विदर्भ क्षेत्र बाकी के महाराष्ट्र से थोड़ा बैकवर्ड माना जाता है और है भी। महाराष्ट्र सरकार की दो नीयत की वजह से विदर्भ क्षेत्र काफ़ी पीछे रह गया है। इसीलिए विदर्भ क्षेत्र का विकास महाराष्ट्र सरकार और रेलवे दोनों की जो प्रायोरिटीज़ है उसमें होनी चाहिए। तो Washim badnera railway line क्यों इम्पोर्टेंट है, इसके ऊपर हम लोग बात कर लेते हैं। फिर बात करेंगे इस चीज़ पर कि इस पर लेटेस्ट अपडेट क्या है। चूँकि यह रेलवे लाइन महाराष्ट्र में है तो जितने भी लेटेस्ट अपडेट हैं वो न्यूज़ आर्टिकल के वो सारे मराठी लैंग्वेज में हैं, तो मैं आपको उसको ट्रांसलेट करके हिंदी में बताऊंगा। तो दोस्तों अभी जिस रेलवे लाइन को आप देख रहे हैं मैं आपको दिखाता हूं। ये रहा Washim badnera railway line. अगर हम इस पर और जूम करें तो आप यहाँ पे देख पाएंगे कि वाशिम से ये रहा वाशिम, वाशिम से आगे बढ़ने पर जो ये रेलवे सेक्शन है कर करजना करांजा, करजना या करांजा जो भी, ये यहाँ पर इसका आ, जो है एक जंक्शन बनने वाला है, क्योंकि यहाँ पर से चार लाइनें निकल जाएंगी। और उसके आगे बढ़ते ही फिर आप बडनेरा की ओर निकल जाएंगे। बडनेरा से आप फिर अमरावती शहर भी जा सकते हैं और आगे फिर आप चांदूर बाज़ार बडनेरा से जा सकते हैं। चांदूर बाज़ार के साथ ही आप चांदूर बाज़ार बैतूल रेलवे लाइन बनने पर इटारसी मेन लाइन से डायरेक्ट कनेक्ट हो सकते हैं, मतलब फिर आप कहीं भी भारत में जा सकते हैं। अब ये रेलवे लाइन इम्पोर्टेंट क्यों है ये मैं आपको बताता हूँ। अभी क्या है कि कोई भी ट्रेन यदि नांदेड़ से या पूर्णा से अगर इटारसी जाना चाहती है तो उसे इतना ज़्यादा घूम कर फिर नागपुर होते हुए इटारसी जाना पड़ता है। तो तो अभी क्या हो जाएगा इस लाइन के बनने से, सिकंदराबाद से या फिर कोई भी ट्रेन है लातूर होते हुए फिर ये डायरेक्ट हिंगलोई डक्कन होते हुए फिर ये डायरेक्ट जा सकती है इटारसी को हिंगलोई डक्कन से, फिर ये वासिम आ जाएगी बडनेरा होते हुए बैतूल, और बैतूल से फिर यह ट्रेन डायरेक्ट ही मतलब इटारसी को जा सकती है चांदूर बाज़ार होते हुए। तो इससे समय का काफ़ी बचत होगा। सेम जो कंडीशन है वो नांदेड़ और पूर्णा के साथ भी है। नांदेड़ से कोई भी ट्रेन हिंगलोई डक्कन और बडनेरा होते हुए बैतूल आएगी और बैतूल से फिर यह ट्रेन डायरेक्ट इटारसी को जा सकती है। तो इससे क्या होगा कि इस सेक्शन के जो लोग हैं, जो आप इस सेक्शन के लोगों को देख रहे हैं, इस एरिया के जो रीजन है बैतूल का और बैतूल, बडनेरा, बैतूल, चांदूर बाज़ार, ये सब जितने एरिया के लोग हैं, यहाँ पे थोड़ा सा जो बैकवर्डनेस है वो दूर होगा। उद्योग, व्यापार, रोज़गार, इन सब में थोड़ी बढ़ोतरी आएगी। तो दोस्तों अब हम लोग देख लेते हैं इसके ऊपर लेटेस्ट अपडेट क्या है और मैं उसे ट्रांसलेट करके आप लोगों को बताता हूँ। दोस्तों ये है महाराष्ट्र टाइम का अपडेट है, न्यूज़ आर्टिकल है। तो इसमें बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई है जिसको मैं आपको पहले कॉपी करके फिर इसे ट्रांसलेट करके मैं आपको बताता हूँ। वैसे इसमें एक एक करके ट्रांसलेट करके बताने में थोड़ा टाइम ज़्यादा लग सकता है वीडियो में, तो आपके समय की मैं इज्जत करते हुए जो इसका ओवरऑल एक जो ट्रांसलेशन है वो मैं आपको बताता हूँ। वीडियो पर बने रहें। तो दोस्तों मैंने वहाँ से ट्रांसलेट करके यहाँ पे हिंदी में कर रखा है। इस न्यूज़ आर्टिकल में लिखा है, मुंबई हावड़ा रूट पर मूर्तिजापुर माना रेलवे स्टेशन के बीच तटबंध बहने से यातायात ठप हो गया है। ट्रेनों को नरखेड के रास्ते डाइवर्ट किया गया। दस घंटे का सफ़र तय करना पड़ा। यदि Washim badnera marg मौजूद होता तो इन ट्रेनों को बडनेरा, वाशिम, अकोला, भुसावल के रास्ते डाइवर्ट किया जा सकता था। तो इसका इम्पोर्टेंस इस न्यूज़ आर्टिकल में बताया जा रहा है कि यदि Washim badnera railway line बना रहता तो काफ़ी आसानी से रेलवे ट्रेनों को डाइवर्ट कर सकती थी। Narkhed badnera Washim railway line के निर्माण की मांग पिछले एक दशक से चल रही है। रेलवे बजट 2008-9 में इस रेल लाइन के सर्वेक्षण को मंजूरी दी गई थी। सर्वे विभाग ने इस रेलवे लाइन की रिपोर्ट 16 जून 2010 को रेलवे बोर्ड को सौंपी थी। रिपोर्ट में कुछ त्रुटियों के कारण विषय को रोक दिया गया। मोदी सरकार ने पिछड़े जिलों के विकास के लिए नीति तय की। राज्य में वाशिम समेत चार जिले शामिल किए गए। एक सुनियोजित विकास कार्यक्रम निर्धारित किया गया। इसके एक भाग के रूप में रेल बजट 2015 में Narkhed badnera Washim railway line के सर्वेक्षण को नए सिरे से मंजूरी दी गई थी। मध्य रेलवे ने 2016-17 में इस रेलवे लाइन का सर्वेक्षण कार्य किया था। सर्वे का काम जल्द पूरा करने के लिए विभिन्न स्तरों पर प्रयास किए जा रहे हैं। मध्य रेलवे की नागपुर बोर्ड समिति के तत्कालीन अध्यक्ष डॉक्टर विकास महात्मे सहित सांसद रामदास तड़स, कृपाल तुमाने, दुर्गादास उइके, सुरेश धान ना धानेरकर, रेलवे महाप्रबंधक संजीव मित्तल, डी के सिंह, मंजीत सिंह, मनोज शर्मा, मंडल रेल प्रबंधक सोमेश कुमार की उपस्थिति में बैठक हुई। नरखेड़ badnera Washim railway line का सर्वेक्षण कार्य बिना किसी त्रुटि के पूरा होने पर सील कर दिया गया। हकीकत में रास्ता अभी भी इंतजार कर रहा है। badnera Washim railway line के कारण वर्तमान में दिल्ली से नई दिल्ली, इटारसी, खंडवा, भुसावल, दौंड, मिराज, वेल्लोर, बेंगलोर होते हुए बेंगलोर तक एक ही मार्ग है। नई दिल्ली, इटारसी, आमला, नागपुर, बालारसा, विजयवाड़ा, तिरुपति, बेंगलोर अन्य मार्ग हैं। इन दोनों मार्गों के विकल्प के रूप में नई दिल्ली, इटारसी, नरखेड़, badnera Washim, हिंगोली, लातूर, वाड़ी, गुंटूर, बेंगलुरु के लिए तीसरा वैकल्पिक मार्ग उपलब्ध होगा। इससे दिल्ली बेंगलुरु की दूरी 635 किलोमीटर कम हो जाएगी। तो दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि 635 किलोमीटर की बात है, तो ये इम्पोर्टेंट कितना है, ये रेलवे लाइन कितना ज़्यादा अहमियत है इस रेलवे लाइन की, आप इस चीज़ को देख सकते हैं। यात्रियों का आठ घंटा समय बचेगा। आप ये भी देख सकते हैं कि 635 किलोमीटर कम हो जाएगा, आठ घंटा समय भी बचेगा। तो आप सोच पा रहे हैं कि यह रेलवे लाइन कितना इम्पोर्टेंट है। नांदेड़ और अमृतसर के बीच की दूरी को 325 किलोमीटर तक कम कर दिया जाएगा, जिससे चार घंटे की बचत होगी। तीसरा विकल्प रेलवे बीजल बिजली और डीजल को बचाने के लिए है। स्वाभाविक सी बात है दोस्तों कि यदि शॉर्टेस्ट रूट होगा तो बिजली भी कम खपत होगी और लोग ट्रैवल करते हैं कम समय में जल्दी पहुंचने के लिए, कि वो जल्दी से जल्दी अपने डेस्टिनेशन पे पहुँच सकें, न कि इसलिए कि वो घूम घाम कर पूरा ऑल ओवर इंडिया घूमते हुए जाएं अपने डेस्टिनेशन को। तो काफ़ी अहमियत है इस रेलवे लाइन की। जो लेटेस्ट अपडेट थी और जो इम्पोर्टेंस थी वो मैंने सब कुछ आपको बताई इस वीडियो में। आशा करता हूँ यह वीडियो आपको पसंद आया हो। जय हिंद, जय भारत।